Hello everyone, I hope you doing well. आज मैं बहुत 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 ही ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि यार जो सारे स्टूडेंट्स दिन रात करके GATE की तैयारी करते हैं और फाइनली उनका रिजल्ट जब अच्छा आता है उसके बाद फिर ये डाउट चलता है क्या psu में सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा या वैकेंसीज आएंगी कि नहीं आएंगी। तो मैं आज आपको एक वैकेंसी के बारे में बताने जा रहा हूँ और वो भी एक फेमस psu है जो इस बार gate दो हज़ार तेईस के थ्रू रिक्रूट करने वाली है और उसका नोटिफिकेशन जस्ट रिलीज हुआ है। तो मैं आपको जैसा यहाँ पे शो कर देता हूँ, दिख रहा है आपको recruitment of executive trainee through GATE two thousand twenty three, ठीक है। और ये रिलीज हो गया है और मैं आपको इसका एडवर्टाइजमेंट शो करता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो advertisement number N P C I L H R M E T two thousand twenty three zero one, ठीक है। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये है कि जो ये N P C I L का रिक्रूटमेंट है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री, वो GATE two thousand twenty one, twenty two and twenty three के एस्पिरेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। बट मैं वैकेंसी एक्सप्लेन करने से पहले एक बात बता दूं कि जो GATE two thousand twenty one twenty two के स्टूडेंट हैं वो ऑलरेडी कहीं ना कहीं किसी psu में टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के थ्रू जॉब ले चुके हैं। तो इस बार जो two thousand twenty one twenty two के स्टूडेंट हैं मोस्टली पार्टिसिपेट नहीं करने वाले क्योंकि वो ऑलरेडी हैं। तो इस बार जो स्टूडेंट ट्वेंटी थ्री के थ्रू जाने वाले हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो आप ये देख सकते हो और मैं आपको जो है कंप्लीट वैकेंसी शो कर देता हूँ डिसिप्लिन वाइज। तो दिख रहा है आपको discipline and category wise breakup of vacancies. तो मैं मैकेनिकल को स्टूडेंट को ये बता दूं कि मैकेनिकल के स्टूडेंट के लिए सबसे ज़्यादा वैकेंसी है एक सौ तेईस वैकेंसी। GATE दो हज़ार बाईस के थ्रू जो आया था वैकेंसी पचासी था, बट इस बार N P C I L ने एक सौ तेईस वैकेंसी निकाली है, ठीक है। और ये तो जस्ट एक स्टार्ट है, जैसे मैंने पहले भी एक दो वीडियो पी एस सी के ऊपर बनाए थे और प्रीवियस ईयर का एक्सप्लेन किया था कितने वैकेंसी इस बार कितने होने वाले हैं। तो आपके ये स्टार्टिंग का एक पहला ही वैकेंसी है और मैकेनिकल के लिए एक सौ तेईस है, ठीक है। और उसके बाद इम्पॉर्टेंट ये है कि ये जो स्टार्ट हो रहा ऑनलाइन एप्लीकेशन जो रजिस्टर करेंगे N P C I L के साइट पे जाके ग्यारह चार दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हो रहा है और जो एंड हो रहा है अट्ठाईस चार दो हज़ार तेईस पे जाके ख़त्म हो रहा है, ठीक है। और केमिकल के भी स्टूडेंट बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चन पूछा कि सर क्या मेरा psu के थ्रू सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। तो ये उनके लिए भी एक खुशखबरी है कि उनके लिए पचास वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल के लिए सत्तावन वैकेंसी है, इलेक्ट्रॉनिक के लिए पच्चीस, इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए पच्चीस वैकेंसी है, सिविल के लिए पैंतालीस। सो सारे स्टूडेंट को कॉन्ग्रेचुलेसन जिन्होंने इस बार GATE में अच्छा परफॉर्म किया है और वो सभी लोग डेफिनेटली इसका फॉर्म फिलअप करें और इंटरव्यू की प्रिपरेशन करें और आपको बेस्ट विशेष है कि आपको सिलेक्शन मिले, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया इंपॉर्टेंट डेट ग्यारह चार से स्टार्ट हो रहा है फॉर्म और अट्ठाईस चार को ख़त्म हो जाएगा। और जो भी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं जैसे O B C, S T, S C, उनको डेफिनेटली इस बार कैटेगरी सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर देना चाहिए, जिससे कि उन्हें फ्यूचर में जब डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना हो तो प्रॉब्लम ना हो। ये सारे वैकेंसी मैकेनिकल का मैंने फिर से रिपीट कर एक सौ तेईस है, सारे लोग वैकेंसी आ चुकी है, अप्लाई करना स्टार्ट कर दो। ये जस्ट अभी स्टार्ट है, ऐसे ही कम से कम आठ दस जो है पीएसयू से रिक्रूट लेने वाले हैं, वो भी अच्छे वैकेंसी के साथ। उसमें का ये पहला है, मैं और भी आपके लिए ऐसे वीडियो लाता रहूँगा, ठीक है। और यहाँ पे जो है बहुत सारे कैटेगरी के लिए, जैसे मैकेनिकल में कौन कौन से लोग जो डिसेबल हैं, ये पर्टिकुलर उनका कैटेगरी है, कौन से लेवल पे डिसेबल है, ऐसे ही इलेक्ट्रिकल, केमिकल, सिविल सभी के लिए है। तो जैसा मैंने पहले ही बताया, ग्यारह से स्टार्ट हो रहा है, अट्ठाईस को ख़त्म हो रहा है, और पेमेंट आप उसी के बीच में कर सकते हैं। और इसमें कौन से लोग एलिजिबल हैं, ये इम्पोर्टेंट क्राइटेरिया है। तो बी बी टेक, ठीक है, जिन्होंने किया है या एम टेक भी किया है, और मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स तो होना ही चाहिए, साठ परसेंट मिनिमम मार्क्स होने चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे, अदरवाइज आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। ये क्लियरली मेंशन है, आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हो। B B Tech engineering five year integrated M Tech with minimum sixty percent aggregate marks in any of one discipline. आप मैकेनिकल के हो, केमिकल के हो, इलेक्ट्रिकल के हो, इलेक्ट्रॉनिक्स के हो, इंस्ट्रूमेंटेशन के हो, सिविल के हो, तो मिनिमम आपको तो साठ परसेंट चाहिए, ठीक है। और जो एज क्राइटेरिया है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट एज को लेके काफ़ी परेशान रहते हैं, तो इन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है एज कैटेगरी जो जनरल ई डब्ल्यू एस के हैं वो उनका जो अपर एज है छब्बीस होगा, O B C N C L का उनतीस साल है, एस टी एस सी का इकतीस साल। मतलब कि जो स्टूडेंट जनरल कैटेगरी या ई डब्ल्यू एस के हैं, अगर छब्बीस साल के हैं, छब्बीस साल से नीचे हैं, वो अप्लाई कर सकते हैं। ओ बी सी के लिए उनतीस साल एज है मैक्सिमम, और एस टी एस सी के लिए इकतीस साल, और पी डब्ल्यू कैंडिडेट्स के लिए भी अपना आप देख सकते हो यहाँ पे मेंशन है। सो यहाँ पे और भी बहुत सारी चीज़ें मेंशन है, जैसे training, the selection candidate will be required to undergo one year orientation training in any training facility. जैसे आपको देख सकते हैं यहाँ pressurised heavy water reactor stream या लाइट वाटर रिएक्टर स्ट्रीम, तो ये सारी जगह आपको एक साल की ट्रेनिंग दी जाएगी। और उसके बाद जैसे ही आप अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट करते हो, आपको एज ए एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग कहीं पे आपकी पोस्टिंग हो जाएगी, कहीं भी इंडिया में जहाँ जहाँ N P C I L का पावर प्लांट है, ठीक है। तो और जो आपका मंथली स्टाइपेंड होगा ड्यूरिंग ट्रेनिंग, ड्यूरिंग ट्रेनिंग जो मंथली स्टाइपेंड होने वाला है पचपन हज़ार होने वाला है, और वन टाइम बुक अलाउंसेज भी आपको मिलेंगे।
और आफ्टर you know training आपकी सैलरी की जो मैट्रिक्स है वो पता है छप्पन हज़ार से स्टार्ट होगी, ठीक है। और forty two percent dearness allowances भी यहाँ पे मेंशन है। और आपको भी बहुत सारी फैसिलिटीज़ हैं जैसे transport allowances, housing rate allowances, site location allowances, professional update allowances और भी बहुत सारे बेनिफिट जो एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलते हैं आपको मिलने वाले हैं। तो ये बहुत ही एक अच्छी न्यूज़ आई है सारे एस्पिरेंट्स के लिए जिन्होंने दिन रात करके तैयारी की, मेहनत किया और फाइनली ये वैकेंसीज निकल रही हैं। तो आप लोग डेफिनेटली फॉर्म फिलअप कीजिए और आपको इंटरव्यू का तैयारी करना चाहिए। और ये सारे इंटरव्यू का जो लोकेशन है और क्या डेट होने वाला है तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। जो इंटरव्यू का डेट है फाइव से सेवनटीन जून के बीच में हो जाएगा। और ये सारे लोकेशंस हैं जो स्टूडेंट प्रीफर करेंगे उनका नियरेस्ट लोकेशन उस पर आपका डेफिनेटली इंटरव्यू होगा। उसके बाद आपका आफ्टर इंटरव्यू वेरिफिकेशन होगा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स का, एंड then ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको वेरिफिकेशन में लगाने हैं। एंड then और भी जो लीगल प्रोसीजर होते हैं जैसे medical fitness, language for personal interview and offer of trainingship and कैसे आपको अप्लाई करना है, ये भी सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियरली मेंशन्ड है। तो I hope आपको डेफिनेटली ये न्यूज़ सुन के तो खुशी हुआ होगा और मैं भी बहुत ही खुश हूँ, ठीक है, आप सबके लिए। तो thank you so much. मैं ऐसे ही और आपके लिए वीडियो लाता रहूँगा।